Bhopal से bjp सांसद sadhvi pragya एक बार फिर विवादों में हैं। हर बार की तरह इस बार भी उन्होंने इस्लाम और मुसलमानों को लेकर विवादित बयान दिया है। sadhvi pragya के बयान पर कांग्रेस चौतरफा हमला कर रही है तो bjp इसे साध्वी का निजी बयान बता रही है।
वो आवाजें लगातार चलती रहती हैं, सबकी नींद हराम होती है, सबकी नींद खराब होती है। कुछ लोगों पेशेंट भी होते हैं, उनकी भी बी पी बढ़ते हैं।
अपने विस्फोटक बयानों के लिए विख्यात sadhvi pragya का ये व्याख्यान azaan पर है। Bhopal की माननीय अपने रामभक्त समर्थकों के सामने धारा प्रवाह प्रवचन दे रही थी। बोलते बोलते अचानक ही इस्लाम और azaan पर आई और कुछ यूं विशेष ज्ञान दिया।
वो आवाजें लगातार चलती रहती हैं, सबकी नींद हराम होती है, सबकी नींद खराब होती है। किसी को कोई परवाह नहीं है इस बात की। वो जबरदस्ती के माइक हमारे कानों में गूंजते हैं और वो देते हैं, और जब हम माइक लगा लेते हैं तो विधर्मियों को बड़ी पीड़ा होती है।
साध्वी के azaan पर सियासी घमासान मच गया। कांग्रेस अब सांसद की गरिमा की परिभाषा बताकर साध्वी के शब्दों का मतलब पूछ रही है। bjp की विघटनकारी नीति का नतीजा बता रही है।
ये केवल मुद्दों से भटकाने की बात है, क्योंकि वो खुद नाकाम हो चुकी। कोरोना के पूरे कार्यकाल में Bhopal में नहीं दिखी, गैस पीड़ितों की कभी बात नहीं उठाई, इन पर ध्यान नहीं दे पाई, तो ये सब जो नाकामी है उसको छुपाने के लिए इस तरह के बयान देती। तो तत्काल शिवराज सिंह जी को, मंत्री को बर्खास्त करना चाहिए।
विपक्ष के आरोपों के चक्रव्यूह में खड़ी sadhvi pragya के नए बयान पर भी पार्टी उनके साथ नहीं है। madhya pradesh के मंत्री इसे सांसद का निजी विचार बता रहे हैं।
नहीं, अब ये देखिए, उनका अपना व्यक्तिगत मत है, पर किसी भी धर्म को ये पूरी स्वतंत्रता है कि उनके जो धार्मिक रीति रिवाज हैं वो उनको धार्मिक रीति रिवाज करें।
ऐसा पहली बार नहीं है जब sadhvi pragya अपने विवादित बयानों पर घिरी है। राम का नाम लेकर राजनीति करने वाली sadhvi pragya को उनके बेतुके बयानों को लेकर प्रधानमंत्री मोदी भी डांट लगा चुके हैं। इसके बावजूद उनका बेतुका ज्ञान जारी है। मकरंद काले, संवाददाता, Bhopal.
परवाह देश की, सोमवार से शुक्रवार रात दस बजे tv nine Bharatvarsh पर।